बच्चो नमस्कार गनित की कक्षा में आपका स्वागत है बच्चो आज हम गनित की कक्षा में कक्षा पाचवी का अध्याय उन्निस छेत्रफल पढ़ेंगे बच्चो यह बहुती मज़दार टॉपिक है और इसे आपने कक्षा चौथी में भी पढ़ा हुआ है बच्चो हमने कक्षा चौथी में कुछ अभ्यास किये थे हमने एक अभ्यास किया था जिसमें हम पुस्तक टेबल पे जमा के देख रहे थे और उसका छेत्रफल पुस्तक के माध्यम से ग्यात कर रहे थे हमने एक छेत्रफल चूडियों के माध्यम से भी ग्यात किया था तो बच्चो उसमें कुछ प्रश्ण निकल कर आये थे आईए हम उस पे चर्चा करते हैं पहला प्रश्ण क्या चूडियों के बीच खाली जगा बसती है दूसरा क्या पुस्तके जमाने पर उनके बीच भी खाली जगा बची थी क्या चूडिया मेज की सता को पूरी तरह घेर लेती है क्या चूडियों से किसी सता का छेत्रफल ग्यात किया जा सकता है क्या किसी सता का छेत्रफल मापते समय उस सता को एक समा निकाईयों से पूरा ढखा जाना जरूरी है तो बच्चो इसमें हमने अभ्यास करके इन प्रश्णों के उत्तरप्राप्त किये थे आईए बच्चो आज की कक्षा में हम इसी को और आगे करके देखते हैं तो बच्चो आज हम छेत्रफल निकानने के लिए एक गतिविधी करके देखते हैं बच्चो इस गतिविधी में हम गत्ते का प्रयोग करेंगे तो बच्चो यहाँ पे आपको कुछ गत्ते दिखाई दे रहे हैं हमने तीन प्रकार के गत्ते काट लिये हैं पहला गत्ता जो आपको दिख रहा होगा उसकी लंबाई 2 cm और चोड़ाई भी 2 cm रखी है दूसरा जो गत्ता है वो देखिए उसकी चोड़ाई 1 cm है और लंबाई 3 cm है हमने जो तीसरा गत्ता लिया है उसकी लंबाई भी 1 cm है और चोड़ाई भी 1 cm है तो बच्चो हमारे पास तीन गत्ते हैं और हम इन गत्तों को मानक इकाईयों के रूप में उपयोग करके देखते हैं कि इनके द्वारा हम किसी सता का छेतरफल निकाल सकते हैं या नहीं तो आएए बच्चो गतिविधी प्रारंब करते हैं तो बच्चो पहले मैंने पहले गत्ता लिया है जिसकी लंबाई भी 2 cm थी और चोड़ाई भी 2 cm थी अब मुझे एक सता दिखाई दे रही हैं इस सता की जो लंबाई है वह देखिए 5 cm है और चोड़ाई 4 cm है अब देखे बच्चो मैंने जो मानक इकाई ली थी उसे इस पर जमा कर देखा तो देखे बच्चो मैंने जब 2 cm चोड़ी और 2 cm लंबी गत्ते के जो इकाई थी उसे बारी बारी से इस सताह पर जमाया तो बच्चो आप देख रहे होंगे कि मैंने चार गत्ते जमा दिये परन्तु ये चारो गत्ते उस सताह को पूर्ण रूप से ढग नहीं पा रहे हैं आप देख रहे होंगे कि उपर की सता छूट जारी है अर्थात हम इस से इस सताह का चेतरफल ग्यात नहीं कर सकते अब बच्चो हम दूसरे मानक गत्ते जिसकी लंबाई 3 सेंटिमीटर थी और चोड़ाई 1 सेंटिमीटर थी उसका प्रियोग कर रहे हैं तो देखे बच्चो हमने बारी-बारी से इस सतापर उसे भी जमाया तो आप देख रहे होंगे कि हमने चार गत्ते 36 में जमाया और एक गत्ता उर्द्वाधर जमाया परन्तु इसके बाद भी बच्चो आपको दिख रहा होगा कि इस सता का एक कोना रिक्त बच जा रहा है अर्थात उसे यह ढख नहीं पा रहा है तो हम कह सकते हैं कि यह मानक इकाई भी गत्ते का चेत्रफल ग्यात नहीं कर सकते अब बच्चो हम तीसरी इकाई का प्रयोग करते हैं जिसकी लंबाई भी एक सेंटिमीटर थी और चोडाई भी एक सेंटिमीटर थी हमने बारी बारी से उसे भी इस सता पर जमा कर देखा तो आपको चीतर में दिखाई दे रहा होगा बच्चो हमने बारी बारी से उसे जमाया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस इसी तरह के से हम जमाते जा रहे हैं तो आप देखेंगे कि जब हमने बीस इकाईएं उसके उपर जमा दी तो यह सता पूरी तरीके से ढग चुकी है तो आप हम कह सकते हैं कि इस इकाई के द्वारा हम इस सता का छेतरफल ग्याद कर सकते हैं तो बच्चो हमने देखा हर इकाई द्वारा हम हर तरह का छेतरफल ग्यात नहीं कर सकते परन्तु हमारी जो सबसे छोटी काई थी जिसकी लंबाई एक थी और चोड़ाई भी एक थी हमने उससे बड़ी असानी से सताह का छेतरफल ग्यात कर लिया तो अब हम कह सकते हैं बच्चो सता का छेतरफल ग्यात करने में हम एक इकाई वर्ग का उपयोग करते हैं जिसकी लंबाई भी एक सेंटिमीटर होती है और चौड़ाई भी एक सेंटिमीटर होती है अब अगर आपका आयत बहुत बड़ा हो तो हम सेंटी मीटर की जगा मीटर का प्रयोग भी कर सकते हैं अर्थात वर्ग मीटर उपियोग में ला सकते हैं जिसकी लंबाई एक मीटर होगी और चौडाई भी एक मीटर होगी दूसरी बात जो सताख का छेतरफल होगा वह किसके बरावर होगा बच्चो तो जितनी वर्ग इकाई का हमने प्रयोग किया है उनकी जो संख्या होगी वह उस सताख का छेतरफल होगा आईए बच्चो हम और अभ्यास करके इस बात को समझते हैं तो बच्चो आपको तीन चितर दिखाई दे रहोंगे बच्चो आप भी अपने घर में इस तरह की सता बनाईएगा और उसे वर्ग इकाई के रूप में धकने का प्रयास कीजेगा तो आपको इन सभी आकरितिव का छेतरफल ग्यात हो जाएगा यह अभ्यास बच्चो आप अपने घर में करके देखिएगा आपके पाठी पुस्तक में यह अभ्यास दिये गए हैं अब बच्चो हम एक और गतिविदी करके देखते हैं तो बच्चो आपको यहाँ पे एक आकरिती दिखाई तेरी है जिसकी लंबाई 6 सेंटिमीटर है और चाड़ाई 5 सेंटिमीटर है बच्चो हमने इसमें भी वर्ग इकाईयों को लगातार जमाते गए हैं तो आप देख रहे होंगे कि वर्ग इकाईय ने इस सता को पूरी तरीके से ढख लिया है अब कोई भी सता का छेतरफल खाली नहीं है तो हम कह सकते हैं कि इस वर्ग इकाईय द्वारा हम इस सता का छेतरफल ग्यात कर सकते हैं अब बच्चो मैंने बताया था कि छेतरफल कितना होगा तो वर्ग इकाई की जो संख्या होगी वही उसका छेतरफल होगा तो बच्चो आप इस चित्र में वर्ग इकाई की संख्या को गिन कर ग्यात कीजिए तो आप देखेंगे हम उपर से गिनते हुए चलते हैं बच्चो तो आप देखें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उननिस, बीस, इक्किस, बाइस, तेईस, चोबिस, पच्चिस, चबिस, सत्ताईस, अठाईस, उनतिस और तीस तो कितनी वर्ग इकाई है थी बच्चो, तीस, तो इसका छेतरफल कितना होगा बच्चो, तीस वर्ग इकाई अब बच्चो आप देखिए कि हमें कितना मेहनद करना पड़ रहे हैं पहले तो हम वर्ग इकाई को जमाते हैं और उसके बाद गिनते हैं और छेतरफल बड़ा हो तो हमारी गिनती और अधिक हो जाती है तो क्या बच्चो कोई और तरीका है जिससे हम असानी से इस आकरिती का चेतरफल ग्यात कर लें तो बच्चो आप देखिए इस आकरिती की लंबाई कितनी थी? 6 cm और चौडाई कितनी थी? 5 cm और जो हमारा चेतरफल आया वो कितना आया बच्चो? 30 वर्ग इकाई तो बच्चो आपको यहाँ 5, 6 और 30 में कोई संबंध दिख रहा है क्या? जी यहाँ बच्चो 5 का गुना अगर हम 6 से कर दें तो कितना जाएगा बच्चो? 30 अगर हम 5 सेंटीमीटर को 6 सेंटीमीटर से गुना कर देते हैं तो आता है 30 वर्ग सेंटीमीटर हम यहाँ पे इस आकरती की लंबाई और चोड़ाई में गुना कर दें तो क्या जाएगा बच्चो? इसका छेत्रफर आईए हम एक और अभ्यास करके देखते हैं कि जो बात हम कह रहे हैं वो वास्तविक है या नहीं? तो बच्चो यहाँ पे आपको एक और आकरती दिख रही है जिसमें आपको तीन इस्तंब दिख रहे हैं और च्छे उसमें पंक्ती दिख रही है अर्थात इसकी लंबाई 6 सेंटीमीटर है और चोड़ाई 3 सेंटीमीटर है अब देखे हमने वर्ग इकाई जमाई है तो तो यहाँ पे भी वह बात आ रही है लंबाई और चोड़ाई का गुना कर दें तो क्या जा रहा है बच्चो छेत्रफल तो बच्चो इस अधार पर हमने एक सुत्र बनाया जो आपको दिखाई दे रहा है कि आयत का छेत्रफल पराबर उसकी लंबाई गुनित उसकी आयत का छेत्रफल ग्यात कर सकते हैं हमें बार बार वर्ग इकाई जमाने की आवसकता नहीं पड़ेगी बच्चो इसी प्रकार एक और आकरिती होती है वर्ग तो वर्ग का छेत्रफल अब देखते हैं बच्चो कितना होगा तो इसी अधार पर चलते हैं क्योंकि वर्ग भी तो एक आयत है, तो वर्ग का छेतरफल बराबर लम्बाई गुनेद चौड़ाई, अब वर्ग में लम्बाई और चौड़ाई दोनों का मान बराबर होता है, तो हमने उसे भुजा के रूप में ले लिया, तो देखो बच्चों हमने लिख दिया, लम्बाई गुनेद वर्ग का छेतरफल भी ग्यात कर सकते हैं। अब बच्चो, आपके पाठी पुस्ते में कुछ इबारती प्रश्न भी दिये गए हैं। तो आईए उन्हें हल करके देखते हैं। बच्चो, मैं आपको पहला इबारती प्रश्न हल करके बता रहा हूं। आप इसी तरह अन्हे इबारती प्रश्न को भी हल कीजेगा। तो आईए चलते हैं पहले प्रश्न में। जिसमें दिया गया है कि आयत का छेतरफल ग्यात करो जिसकी लंबाई 8 सेंटीमीटर तथा चौड़ाई 4 सेंटीमीटर है। तो आईए बच्चो इसको हल करते हैं। तो बच्चो आपको पता ही है कि आयत का छेतरफल बराबर होता है लंबाई गुनित चौड़ाई। तो हमने लिख दिया लंबाई के स्थान पे 8 सेंटीमीटर, गुनित चौड़ाई के स्थान पर 4 सेंटीमीटर। अब बच्चो आप 8 का 4 से गुना कर दीजे, तो कितना आजाएगा बच्चो 32, तो यह हो जाएगा 32 वर्ग सेंटीमीटर, अर्थात आयत का छेत्रफल 32 वर्ग सेंटीमीटर होगा, इसी प्रकार बच्चो आप अन्य इवारती प्रश्न को भी हल करके देखेगा, अब बच्चो हम आगे चलते हैं, तो बच्चो आपको एक चित्र दिखाई दे रहा होगा, जिसमें 12 वर्ग इकाई बनी हुई हैं, और जिसमें आप देख रहे हैं कि चोड़ाई 3 हैं, और लंबाई 4 हैं, तो क्या बच्चो ऐसा हो सकता है, कि हमें छेत्रफल दिया हो, और ल चोड़ाई दिया हो, तो हम लंबाई ग्यात कर सकें, तो बिल्कुल हो सकता है बच्चो, आपको यहाँ पे तीन रासियां दिख रही हैं, लंबाई, चोड़ाई और छेत्रफल, इन तीन में आपको कोई भी दो रासि मिल जाए, तो आप तीसरी रासि का पता लगा सकते हैं आप बच्चो, तीसरी रासि का पता लगाने के लिए हम भाग की अवधारना का उप्योग करते हैं, तो आपको नीचे बच्चो दिखाई दे रहा होगा, कि छेत्रफल में यदि चोड़ाई का भाग कर दें, तो लंबाई मिल जाती है, इसी प्रकार छेत्रफल में इसी प्रकार आप अन्य इवारती प्रशन को भी हल करके देखिएगा, तो बच्चो आपका पहला प्रशन दिया गया है, कि एक कम्रे के फर्स का छेत्रफल अठारा वर्ग मीटर है, इस कम्रे की चोड़ाई तो बच्चो आप यहां देख रहांगे कि हमें कम्रे के फर्स का छेत्रफल दिया गया है, और कम्रे के फर्स की चोड़ाई दी गई है, तो बच्चो हमारे पास सुत्र क्या था, कि छेत्रफल में यदि चोड़ाई का भाग कर दें, तो क्या मिल जाएगा बच्चो मिल जाता है तो हम यहाँ पे कमरे के फर्स का जो छेत्रफल है उसमें हम कमरे के फर्स की चोड़ाई को क्या कर देंगे बच्चो भाग कर देंगे तो हमने छेत्रफल अठारा में चोड़ाई तीन का भाग कर दिया तो आप देखिए 18 भागित 3 कितना आएगा बच्चो 6 तो यहाँ पे कमरे के फर्स की लंबाई कितनी होगी बच्चो 6 मीटर होगी तो इस प्रकार बच्चो आप अन्य इवारती प्रश्न भी हल करके देखिएगा आपको बहुत मजा आएगा अब बच्चो हम चलते हैं अगली गतिवीदी में इस गतिवीदी में आपको एक चित्र दिख रहा है जिसमें वर्ग इकाईया बनी हुई है अब उसमें आपको एक त्रिभुज भी नजर आ रहा है हमें वर्ग इकाईयों की मदद से इस त्रिभुज का छेतरफल ग्यात करना है सबसे पहले आप क्या किजेगा इस त्रिभुज में रंग भर लिजे अब बच्चो आपको उसी वर्ग इकाई को गिनना है जिसमें रंग आधे से अधिक में भरा हो और जिस वर्ग इकाई में आधे से कम रंग भरे हुए होंगे उन्हें आपको छोड़ देना है तो बच्चो यहाँ पे हमने त्रिभुज में रंग भर दिया अब बच्चो आप देखिए किस किस वर्ग इकाई में आधे से अधिक रंग भरे हुए हैं तो बच्चो हम नीचे से गिनना प्रारम कर रहे हैं तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ और उपर देखिए आठ क्योंकि उसमें भी आधे से अधिक रंग भरे हुए हैं तो बच्चो हमने यहाँ पे देखा कि आठ वर्ग इकाई हैं जिसमें आधे से अधिक रंग भरे हुए हैं तो हम कह सकते हैं कि इस त्रिभुज का छेतरफल आठ वर्ग इकाई होगा बच्चो इसी प्रकार से अन्य चित्र आपको आपके पाठी पुस्तक में दिये गए हैं आप उन्हें भी रंग भर कर उनके छेतरफल को ग्यात कीजेगा आपको बहुत मजा आएगा बच्चो अब हम मिलते हैं आप से गनित की अगली कक्छा में कुछ नए अवधार्णाओं के साथ तब तक के लिए नमस्कार